सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना मंजीत यादव आज फिर से आप भाइयों के समक्ष काफ़ी शानदार पशुधन लेके हाजिर हूं। इसके बारे में डिटेल से जानकारी दें और वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि काफ़ी सारी जो वीडियोस हैं सोशल मीडिया पे आती हैं, लेकिन आज एक ऐसा पशुधन लेके आए हैं जिसकी काफ़ी पशुपालकों को एक स्पेशली तलाश होती है। तो सबसे पहले मैं एक बार एड्रेस कंफर्म करवा देना चाहता हूं। जो भी भाई पहली बार कवरेज देख पा रहे हैं, आज की वीडियो हम yadav dairy farm गांव खेड़ा थरू डिस्ट्रिक्ट झज्जर हरियाणा से वीडियो लेके आ रहे हैं। और जब जब झज्जर ज़िले की बात आती है, आप मान सकते हैं अच्छे अच्छे पशुपालक हैं, अच्छे अच्छे पशु रखते हैं। और आज दूध के मामले में, दुधारू पशुओं के मामले में हमारा जो ज़िला है काफ़ी आगे मैं कहूँगा जा चुका है। छोटे छोटे किसानों ने भी बड़े बड़े रिकॉर्ड कायम कर दिए हैं। तो हमारा जो फार्म है मैं बताना चाहूँगा रेवाड़ी, नारनौल, रोहतक और भिवानी से लगभग 50 से 55 किलोमीटर की दूरी पे है। और पशुपालक जो रेगुलर वीडियोस देखना चाहते हैं, जो प, या पहली बार चैनल पे आए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही में बेल आइकन प्रेस करें ताकि इन फ्यूचर हम जो भी न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। रेगुलर वीडियोज़ के लिए साथ में हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि वहां भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आज अपने ही फार्म से जो पशुपालक ब्रीडिंग के लिए, बच्चे लेने के लिए जो भैंसें खरीदना चाहते हैं, जो अच्छे सीमन कलेक्ट करवाना चाहते हैं, आज जो आप कैमरे के सामने बफलो देख पा रहे हैं, तीसरे ब्यात में है, थर्ड टाइमर, इसने काविंग कर रखी है, 10 दिन की ब्याई हुई, 18 लीटर दूध मौके पे तैयार। मैंने शुरुआत में एक चीज़ कही थी कि हर पशुपालक चाहता है कि ऐसा पशु लें, क्योंकि देखिए छोटे साइज़ की, कॉम्पैक्ट साइज़ की भैंसें आपको काफ़ी मिल जाएंगी मार्केट में, लेकिन पाँच पाँच से भी ऊंची हाइट की भैंस। दूसरी साइड भाई साहब खड़े हैं, पाँच फीट दस इंच या पाँच फीट ग्यारह इंच के समथिंग हाइट है, लेकिन दिखाई नहीं पड़ रही क्योंकि पाँच फीट पाँच इंच से भी प्लस होगी, मैं अंदाज़ा बता रहा हूँ। हो सकता है सात भी हो, छः भी हो ऊपर तो, लेकिन कम नहीं मिलेगी। दूसरा 18 लीटर दूध है, मैं 17 रेकमेंड करता हूँ। कोई भी भाई तीन टाइम देखे। बात करें इसकी अडर की क्वालिटी, थनों की क्वालिटी, टाइट अडर, मुठिया थन जिसमें किसी तरह की मस्टाइटिस वगैरह की दिक्कत नहीं आती, क्योंकि बड़े अडर के आज जो नए युवा हैं वो शौकीन ज़रूर हैं, लेकिन मैं कहूँगा उसमें समस्याएं काफ़ी आती हैं। साइज़ अभी आप देख सकते हैं, जब खुल के एक पशुधन चलता है तो आप मान सकते हैं संपूर्ण दिखाई पड़ता है, सींग शरीर पे जमता हुआ, और अच्छे खासे दूध की उम्मीद कर रहे हैं। जिस पशुपालक से हमने खरीदी है उसने 20 लीटर दूध रेकमेंड किया था, इतना नॉर्मली निकालेगी, लेकिन हम और भी अच्छी उम्मीद कर रहे हैं। आज जो दूध है वो आज की तारीख में बता रहे हैं। साथ में जहाँ से हमने खरीदी है उस भाई के पास एक ही भैंस से रेगुलर ब्रीडिंग पे काम कर रहे हैं, अपनी खुद की ब्रीड तैयार कर रहे हैं। लगभग इसी साइज़ की साठ भैंसें या कटड़ियाँ हैं, क्योंकि पहले हमारे पशुपालक थे वो अच्छे पशु को रखते थे, उससे बच्चे लेते थे, लेकिन आजकल जो सेल कर देते हैं क्योंकि अच्छी खासी लागत है, वो बड़ी बड़ी चीज़ों की गर्दन है वो तोड़ देता है, क्योंकि जो रिकॉर्ड होल्डर रही है इंडिया की वो भैंस भी सेल हुई है, तो आप मान सकते हैं। तो आज जो पशुधन है, मुर्रा पशुधन अदर स्टेट काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। 18 लीटर दूध, 10 दिन की ब्याई हुई मेल काफ साथ में। आगे एक 27 महीने की एक मुर्रा हीफर जो काफ़ी भाई चाहते हैं, लगभग 26-27 महीने एज है, एक बार हीट पे आ चुकी है और हमने इसको सीमन नहीं लगवाया क्योंकि जहाँ से ली है उस किसान ने कहा था कि हीट पे आई तो सीमन नहीं लगवाया है। और दूसरी बात, अब हमारे अगर फार्म पे रही और हीट पे आई तो हम इसको सीमन कलेक्ट करवाएंगे। साइज़ काफ़ी अच्छा, कटड़ी का बिल्कुल छोटा सींग, सत्रह अठारह किलो दूध इसकी माँ का दूसरे ब्यांत में टैल लगभग दो ढाई इंच वाइट है, बाकी बाल हैं। और मैं कहूँगा क्वालिटी वाइज जब जब आप वीडियोस देखते हैं हमारे फार्म पे, क्वालिटी के मामले में आपको बारंबार अच्छा पशु देखने को मिला है, वो चाहे हमारे किसानों के घरों से दिखाने का प्रयास हो या हमारे फार्म से। तो कोई भी भाई खरीदना चाहता है रेगुलर मेरा मोबाइल नंबर स्क्रीन पे चल रहा है। साथ में ये देख सकते हैं कटड़ी का साइज, पीठ, थन नीचे से रिंकल्स काफ़ी ज़्यादा है। उम्मीद कर सकते हैं कि फ्यूचर में काफ़ी बड़ा ऑर्डर ये भी काफ़ी शानदार बनाएगी। और पीठ पुट्ठे की चौड़ाई, एक बार सींग ज़रूर दिखाना चाहेंगे, बिल्कुल छोटे से छोटा सींग, जिसकी पशुपालक डिमांड करते हैं कि छोटे सींग की चाहिए, तो छोटा सींग, दूसरा ऐसा सींग जो वापस घूम के ये नहीं कि सर में लगेगा। तो आप भाइयों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। सभी भाई जुड़े, सभी का धन्यवाद करते हैं। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम।